नमस्कार प्राइम टीवी में आपका स्वागत है मैं हूँ आपके साथ शिकाम है रूत्रा शुरुआत करते हैं उत्ता प्रदेश बॉलिटिन की कॉंग्रस के राश्ट्रे माहसचेव और उत्तप्रदेश के प्रभारी प्रियंगा गांधी के आवाहन पर कॉंग्रस प्रतिग्या यात्रा चल रही है राय बरेली में प्रतिग्या यात्रा में चल रहे सभी वरिष्ट नेताओं ने आयोजित जदसभा को संबोधित करते हु प्रतिग्या यात्रा की अगवाई कर रहे पूर्व सांसत प्रमोत तिवारी ने कहा कि हमारी नेता प्रियंग गांधी ने देश की आधी आबादी जो की महिलाओ की है उनके सम्मान के लिए उसे देश के समाजिक और राजनीतिक छेत्रम में मजबूत बनाने के लिए प्रियंका गादी ने कुछ प्रतिग्याई की है जैसे की छात्राओं को स्कूटी और स्मार्टफोन देना साथ ही किसानों के लिए प्रियंका पूरे जीजान से लड़ रही है वोट बैंक की खातेर अब दलित पिछड़ा वर्ग अलपसंख्यक का सम्मेलन जन अधिकार पार्टी की तरफ से बिधूना में कराया गया दस्वी राश्ट्रिय अध्यक्ष बाबु सिंग कुश्वाहा ने सरकार और विपक्ष पर जम कर निशान साथ है जन अधिकार पार्टी में के एक कारकरत सम्मेलन में पहुँचे बाबु सिंग कुश्वाह ने भारते जनता पार्टी की कानून विवस्था पर जम कर निशान असाथ है उन्होंने कहा कि कानून विवस्था बदहाल बहु बेटियों बहुत ही बदहाल हो रही है जनसभाग को संबोधित किया जनसभाग को संबोधित करते हुँ उन्होंने कहा कि जो आज जुत्त प्रदेश के जनपद सहारनपुर में हजारों किलोमीटर से चल रहा है वो केवल लोगों को ये याद दिलाने के लिए कि ये हिंदुस्तान मुल्क सबका है और हिंदुस्तान मुल्क में अपने मुसल्मान भायों को एक जोट होने की सलहादी वैसी ने कहा कि अब आप एक होकर मुझको वोट दीजे वोट ही एक मातर रास्ता है हिंदुस्तान मुल्क के अंदर अपनी ताकत दिखाने का यही समय है केंशन में इंकॐरी कमिशन में यह बात साबित होगी कि सावरकर गांधी के खतिल में कॉपुरेशी में शामिल से आप कैसा करेंगे जो गांधी के मुडर में कंस्पुरेटरस का नाम कैसा रखेंगे पूरे देश में, गुरगाओं में, खास तोर से गुरगाओं में, पूलिस दे रही है परमिशन, बीजेपी के लोग क्यों पड़े रहे हैं कुमहारों के बरतन खरीदे गए, करीब 11,000 दिये हिंदू जागरमंच ने खरीदे और गरीब और जरूरत बंद लोगों के लिए दिये बाटे गए, कारेकरताओं ने चाइना सामगरी का कड़ा विरोध करते हुए वोकल फॉर लोकल के बात कही, उनना के लोगों से अपील की कि चाइनीज वस्तों का वहिश्कार करे। पड़ाया जाए और उनके घर भी दिवाली हो और इस तरह से हिंदू जागरमंच आज लब तक 11,000 से अधिक दिये बाट कर लोगों को ये संधेश देना चाहता है कि जो लोग है, वो जो कुम्तार लोग हैं, उनके घर दिवाली हों को ने उनके दोरा जो ये बनाए जाते ह प्रतापगर में तेउहर के मद्दे नजर पलिस ने चापेमारी की लाखों रुपई कीमत का पटाका पुलिस ने बरामत किया, चापेमारी के दोरान प्लिस से बतमीजी का प्रयास भी किया गया, वहीं श्याकी बेगम वोट वे बुलिस नहीं चापे मारी करने के बाद पटाका बरामत किया और रियाशी मकान में पटाका बन रहा था जानकारी दी गई कि इस से पहले पकड़ी गई पटाका वैक्टरी में आग लगने से एक की मौत भी हुई थी देखे ये इंस्पेक्टर कोतवाली को सुचना मिली थी कि आने वाले दिवारली के तिहार के करम में कुछ व्यक्तियों के द्वारा अवैद बंदारन किया गया है जिसके करम में आज वहां पर जांच की गई तो बेगम बाड में तीन स्थानों से पटाके बरामत हुए हैं भ और इन पटाके ये मालक के अनुरूप नहीं है और किसी परकार का लाइसेंस इन पूरी में जनसत्ता दल पार्टी के रास्टर अध्यक्षिर रगुराज प्रताप और फुराज भाईया का अबावनवार जन्मदेवस और सरदार वलब भाई पाटेल के 146 वी जोयन्ती मना गई शीतला माता मंदिर में खुशी जाहिर की गई जिसमें हवन, यग्य, महारती, प्रसाद वित्रण और व्रिक्षर रोपड का कारेक्रम किया गया उसके बाद के काटकर हर्शो लास के साथ कारेक्रम बनाया गया यहाँ जिलाद्यक्षो ने बताया कि आगामे विदान पतादल लोकता अंतरिक पार्डी की भूमिका के बिना किसी की सरकार नहीं बनेगी भारी संख्या में कारेकर्ता मौजूद रहे अच्छा यह हैं जो आपके राष्टी अद्यशी जी है राजे भाई है कौन सा जनम दिन आद मनाया है कितना जनम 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 है और हर वर्स हमसी तलमाता मंदर पर आते हैं हमारी टीम मैंनपुरी में आज मेजर यादव डिफेंसर ट्रेनिंग अकाडमी का उधगातन किया गया सैनिक स्कूल के प्रधानचार्य कर्डल अगनिवेश पांडे के करकमलों की तरफ किया गया जिसके संच्छालन मेजर सुरीश चेंडर यादव है और इस उधगातन में पूरी जन खबर जनपन मैंनपुरी से है जहाँ पूर बुसांसर टेश पृता पियादव के नेतरत्व में भारतिय जनमानस के चहेते लहपुर शिस्तरदार वलब भाई पटेल की जेनती मनाए गई कारिक्रम में सपाकारियाले के पास मेरिज हाल के प्रांगण में आयोजित किया गय जहाँ प्रदेश उद्यक्ष उत्तम मुख्या देथी के रूप में मौजूद रहे वही भारी संख्या में लोगों का हुजू मुमर्द पड़ा जिससे जले के सपाके विधायक और तमाम पदाधिकारियों का कारेक्रम में भाग रहा और सभी कारेकरताओं में भारी जोश भी दिखा मैनपुरी के कुरावली छेत्र में यूवक की संदिक्द परिस्तियों में मौत हो गई मौत की सूचना से परिवार में कोहरा मच गया तो वही मौके पर पहुचे पुलिस ने शवको कबजे मेले कर पोस्ट मौटम के लिए भेज दिया है गटना की जानकारी होते ही पुलिस मौके पर पहुच गई पुलिस ने शवको कबजे मेले कर पोस्ट मौटम के लिए भेजा वही मौत की पत्नी परार हो गई है फिलहाल घटना का सही कारट पोस्ट मॉटम रिपोर्ट आने के बाद ही पता चल सकेगा और पुलिस मामले की जाज परताल कर रही है उत्तर प्रदेश की खबरों में फिलहालेता ही प्राइम टीवी के साथ आप बने रही है झाल झाल